ये बच्चों चलते हैं अगले क्वेश्चन पर, mental math question bank class 8। और इस सीरीज में हम कर रहे हैं इक्वेशन, और इक्वेशन आपके मैथ के अंदर भी सेकंड चैप्टर है और मेंटल मैथ के अंदर भी सेकंड चैप्टर है। तो क्वेश्चन नंबर हम 16 करने वाले हैं और बहुत ही इजी क्वेश्चन है। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 16 क्या कहता है। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 16 हम ये करेंगे। देखो क्या कहता है, the side of the rectangle are in the ratio five ratio four. तो यहाँ पर बच्चों जो रेक्टेंगल की साइड है वो रेशो में गिवन है। फाइंड इट्स एरिया, हमें एरिया फाइंड आउट करना होगा। If its perimeter is 180 centimetre, यदि इसका पेरीमीटर 100 सेंटीमीटर है। ठीक है, आइए करना शुरू करते हैं। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है। तो देखो बच्चों यहाँ पर मैंने पहले से लिख के रखा हुआ है, ये मैं आपको दिखा देता हूँ। ए, ये देखिए यहाँ पर, ठीक है बच्चों, थोड़ा सा मैं इसको ऊपर उठा देता हूँ। ये देखिए क्वेश्चन पहले से लिख के रखा है, आइए करना शुरू करते हैं। यहाँ पर सॉल्यूशन, तो अब देखो यहाँ पर रेशो गिवन है तो हम इसको लेट कर लेते हैं। ठीक है, जो ज़्यादा रेशो में जो ज़्यादा नंबर हम उसको लेंथ मान लेते हैं और छोटे नंबर को ब्रेथ मान लेते हैं, क्योंकि लेंथ ही ज़्यादा होती है। ठीक है, let the length of rectangle, let the length of rectangle five x मान लेते हैं। ठीक है, 5 था ना, तो हम इसको फाइव एक्स मान लेते हैं। लेट द ब्रेथ यहाँ पर लिख लेते हैं of rectangle is equal to four x. ठीक है बच्चों, यहाँ पर अब देखो एरिया में फाइंड आउट करना है और पेरीमीटर गिवन है, तो पेरीमीटर भी हम लिख लेते हैं। तो पेरीमीटर से हम क्या निकालेंगे, इसकी साइड हम निकालेंगे। ठीक है बच्चों, यहाँ पर सेंटीमीटर। तो देखो पेरीमीटर निकालने का फॉर्मूला होता क्या है बच्चों, पेरीमीटर निकालने का फॉर्मूला होता है टू एल प्लस बी, इससे पेरीमीटर निकलता है, बट गिवन पेरीमीटर है 180 सेंटीमीटर। ठीक है, तो 2 और यहाँ पर एल है हमारा फाइव एक्स और प्लस बी है हमारा फोर एक्स, तो हम इसको इस तरीके से लिख लेते हैं। अब बच्चों देखो, या तो आप क्या करें, 2 की मल्टीप्लाई पूरे ब्रैकेट के साथ कर दें, या भी इस 2 को आप इधर ले आएं, इधर ही मल्टीप्लाई की फॉर्म में, इधर आकर ये डिवाइड की फॉर्म में आ जाएगा। और साथ ही ब्रैकेट को भी हम प्लस कर देते हैं, फाइव एक्स और फोर एक्स होता है नाइन एक्स।
इस तरीके से आप इसको लिख सकते हैं। ठीक है बच्चों, यहाँ पर आप देखिए नाइन यहाँ पर x के साथ मल्टीप्लाई की फॉर्म में है और इधर आकर ये डिवाइड की फॉर्म में आ जा आ जाता है। ठीक है, इस तरीके से। तो 180 बाई टू और इधर ही लिख देते हैं नाइन इस तरीके से। ठीक है, अब नाइन टू जा क्या होता है, एटीन होता है, तो एटीन वन जा एटीन, एटीन टेन जा वन हंड्रेड एट्टी। ठीक है, तो यहाँ पर x की वैल्यू आ गई बच्चों टेन। अब x की वैल्यू टेन आ गई है तो लेंथ क्या होगी हमारी, आइए लेंथ निकाल लेते हैं। लेंथ ऑफ रेक्टेंगल, देखिए length of rectangle equal to थी हमारी फाइव एक्स, तो इस कहने का मतलब है फाइव मल्टीप्लाई और x की जगह x की वैल्यू को लिखना है, टेन फाइव जा होता है फिफ्टी, तो फिफ्टी सेंटीमीटर लेंथ आ गई हमारी। और ब्रेथ भी निकाल लेते हैं इसी प्रकार, ये breadth of rectangle, breadth of rectangle है फोर एक्स, तो यहाँ पर फोर इंटू टेन और टेन फोर जा होता है फोर्टी, फोर्टी सेंटीमीटर। ठीक है, अब हमारे पास लेंथ भी है और ब्रेथ भी है, अब हम आसानी से एरिया निकाल सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ एरिया ऑफ रेक्टेंगल, तो फॉर्मूला होता है लेंथ इंटू ब्रेथ। ठीक है, इसी प्रकार हम निकालें, लेंथ है अपनी फिफ्टी और ब्रेथ है अपनी फोर्टी, आइए इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो देखिए यहाँ पर इस वन जीरो इसमें वन जीरो इसमें टोटल टू जीरो हो गई, तो टू जीरो लगा देंगे और फाइव इधर बच गए इधर फोर, तो उनको मल्टीप्लाई करते हैं फाइव फोर जा ट्वेंटी, यहाँ पर ट्वेंटी लिख देंगे और साथ ही इसको सेंटीमीटर स्क्वायर लिखना है, एरिया को स्क्वायर में लिखना है। ठीक है, या तो आप इस तरीके से लिख सकते हैं या इस तरीके से एस के लिख देना, पूरा स्क्वायर लिखने की जरूरत नहीं है। तो स्क्वायर सेंटीमीटर इस तरीके से भी आप इसको लिख सकते हैं, या ऐसे लिखें या इस तरीके से लिखें, दोनों ही तरीके ठीक है। तो बच्चों ये आपका आंसर आ गया है। आपको ये क्वेश्चन कैसा लगा मुझे कमेंट्स में ज़रूर लिखें और इसमें से सीखकर आप दूसरे बच्चों को ज़रूर सिखाएं। मिलते हैं अगले पार्ट में, तब तक के लिए धन्यवाद।